Hello hello friends, good morning, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे हों, खुश हो, स्वस्थ हो और हम भी सब बिल्कुल खुश हैं, मज़े में हैं। और फ्रेंड, सुबह सुबह का टाइम है, टाइम हो रहा है अभी साढ़े छः बजे का और मैं लगाने लगी हूँ झाड़ू, क्योंकि सुबह सुबह दोनों भाइयों ने जो है दूध पी लिया है। नाश्ते में बस दूध ही पीते हैं, वैसे नाश्ते में रोटी पराठा वगैरह कुछ नहीं लेते हैं। और जैसे कि बच्चे यहाँ पे हैं नहीं तो घर भी बिल्कुल सुनसान खाली खाली सा हो रहा है। और अभी हमारा किसी का नाश्ता नहीं हुआ, मतलब मेरा, मम्मी जी का, कान्हा जी का, अलका का, क्योंकि अभी मैं नहाई नहीं हूँ, उसके बाद ही कान्हा जी को नहलाऊंगी। और आज अलका की हो रही है तबीयत ख़राब, अलका को कल से हो रहा है फीवर और काफ़ी तेज़ है, तो वो आराम ही कर रही है अभी दो दिन से। तो मैंने पूरे रूम में जो है सुबह सुबह लगा रही हूँ सारे में झाड़ू। और मौसम ना अभी फ्रेंड ऐसा ही चल रहा है, क्योंकि मौसम बहुत जल्दी जल्दी चेंज हो रहा है। एक दो दिन जो है ठीक सा मौसम होता है, थोड़ी सी धूप होती है तो थोड़ी सी गर्मी हो जाती है, और एक दो दिन बाद ही तुरंत मौसम पलट जाता है, बारिश, ठंडी हवाएं ये हो रही है। तो मौसम जो अदला बदली के चक्कर में ना तबीयत सभी की जो है ख़राब सी ही हो रही है। किसी को नज़ला ज़ुकाम, खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है, किसी को फीवर हो रहा है। तो भाई साहब को भी जो है दो तीन दिन तक काफ़ी नज़ला रहा, फीवर सा भी रहा, क्योंकि नज़ले में ना ये हो ही जाता है फीवर। और उसके बाद खांसी ये नहीं जाती, फीवर उतर भी जाता है लेकिन उसके बाद जो खांसी रुक जाती है ना, ये काफ़ी लंबे टाइम तक चलती है। तो ये सभी के ही हो रहा है, हर घर ना यही कहानी हो रही है, तो सबके ऐसा ही हो रहा है। मम्मी जी की भी दूसरे दिन का तीसरे दिन का ये रहता है कि एक तो मम्मी जी को ना ठंड बहुत जल्दी लगती है, जैसे ही एक दो दिन बारिश हुई और उसके बाद तुरंत ही जो है ठंडी लगने लगती है। तो देखिए कुछ तो मम्मी जी की उम्र है, मम्मी जी को नज़ला की शिकायत ना पहले से ही है, तो ये मम्मी जी को ज़्यादा ही होता है। बस पूरे घर पे जो है मैंने ऊपर सारे में झाड़ू लगा ली है और इसके बाद जो है मैं नीचे भी लगाऊंगी। पहले मैं ऊपर का थोड़ा सा काम निपटा लूँ सुबह सुबह का जितना भी है, क्योंकि आज ऊपर और नीचे सब जगह जो है मुझे ही करना है, तो उसको तो कोई बात नहीं है। तन्नू के पापा मेरी काफ़ी हेल्प कराते हैं, वो नीचे ना जितना भी मेरे काम होते हैं तो कुछ तो मैं करवा लेती हूँ, कुछ वो भी कर देते हैं। तो जब उन्हें लगता है कि मैं ऊपर आज अकेली हूँ, अलका की तबीयत ख़राब है, तो वो मेरी हेल्प करा देते हैं। झाड़ू मैंने सारे में निकाल दी है। अभी उसके बाद मैं बना रही हूँ चाय, क्योंकि मुझे भी लेनी है, अलका को भी लेनी है और मम्मी जी के लिए भी। तो मैंने चाय बनने के लिए छोड़ दी है। कुछ बर्तन निकाले हुए थे, जब भी कन्या पूजन कराया था तभी कुछ बर्तन निकाले हुए थे नए, तो उन्हें मैंने साफ़ करके रख दिया था। तो उनको अब मैं कपड़ा मार करके अच्छे से साफ़ करके उन्हें फिर जो है अंदर रख दूँगी। मैंने एक पेटी बनाई हुई है, तो जितना भी एक्स्ट्रा बर्तन होते हैं जब हमें ज़रूरत होती है निकाल लेते हैं, उसके बाद हम फिर उनको साफ़ करके उसी में रख देते हैं। तो मैं इसको साफ़ करके रखती रहूँगी जब तक हमारी चाय भी बन जाएगी, उस पर भी मेरी निगाह है और दूसरी तरफ मेरा ये काम भी चल रहा है। चाय मैंने दे दी है और अपनी मैंने जो है अभी रख ली है, क्योंकि गर्म सी ही थी थोड़ी सी, तो जब तक जो है वो थोड़ी सी नॉर्मल हो जाएगी तब तक मैं कुछ बर्तन मैंने इकट्ठे कर लिए हैं जो सुबह के मॉर्निंग के नाश्ते वगैरह के होते हैं, तो उनको मैं अभी कर रही हूँ साफ़। उनको साफ़ करके रख दूँगी और फिर उसके बाद जो है जितना मेरा सुबह का काम था वो मेरा निपट चुका है। अभी उसके बाद मैं नहा के आऊँगी और फिर मुझे नहलाना है अपने लड्डू गोपाल जी को, और फिर मैं और कान्हा जी दोनों ही नाश्ता करेंगे। अभी टाइम हो रहा है दोपहर का, मतलब कि साढ़े दस बज चुके हैं। तो जितने भी सुबह के काम थे वो तो मेरे सारे निमट ही चुके थे। सुबह भी दस, साढ़े दस का टाइम हो रहा है। अब मुझे बनानी है दाल दोपहर के खाने में। तो चने की दाल मैंने जो है पहले ही भिगो के छोड़ दी थी। थोड़ा सा पानी जो है मैंने कुकर में गर्म होने के लिए रख दिया था और दाल हमारी अच्छे से धुल चुकी है। तीन से चार बार मैंने अच्छे साफ पानी में जो है इसको धो लिया है। कुछ मैंने काट ली है लौकी, तो आज खाने में बनेगा चने की दाल और लौकी मिक्स करके। लौकी भी काट के रख लिया था, तो मैंने इसको भी इसी में डाल दूंगी और तीन से चार मुझे इसमें सीटी लगानी है। लौकी डालने के बाद मैंने इसमें से पानी डाल दिया है जितना मुझे दाल में चाहिए होगा, और नमक डाल दिया है, कुछ थोड़ी सी डाल दी मैंने इसमें हल्दी। सभी को अच्छे से मिक्स कर दिया है। तीन से चार सीटी लगाने के बाद मैं इसको इसमें से उतार लूँगी। तीन चार सीटी लगाने के बाद मैंने जो है कुकर उतार दिया था। अभी मैं इसमें लगा रही हूँ तड़का, और एक चमचा मैंने लिया है सरसों का तेल, क्योंकि तड़का लगाने में सरसों का तेल ही हम यूज करते हैं। सरसों का तेल लिया है, एक चम्मच मैंने डाला है जीरा दाना। जीरा दाना हमारा अच्छे से हो चुका है। अभी डाल दिया मैंने इसमें प्याज, और प्याज को भी अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। उसके बाद जो है अपने बेसिक से मसाले, धनिया पाउडर, लाल मिर्च, कलर वाली मिर्च और तीखे वाली मिर्च, दोनों तरह की मैं डालती हूँ। इन्हें अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद मैं डाल दूँगी टमाटर, और टमाटर डालने के बाद थोड़ा सा नमक डालूंगी जिससे कि टमाटर हमारा अच्छे से पक जाए। थोड़ी सी देर के लिए इन्हें पकने के लिए छोड़ दूंगी। और जब तक हमारे टमाटर अच्छे से पकेंगे, मैंने आटा छान लिया है, तब तक मैं लगा के रख दूंगी आटा। टमाटर देखिए हमारे अच्छे से पक चुके हैं, इनको अच्छे से मैश कर लूँगी मैं। और मैश करने के बाद देखिए कितना अच्छा कलर आया है इसमें। सारे मसाले को मैं डाल लूँगी कुकर में जिसमें हमने दाल बनाई है, और इसे अच्छे से कर लेंगे मिक्स। दो सीटी मुझे इसमें अभी और लगानी है, क्योंकि दाल है थोड़ी सी हमारी अभी खड़ी खड़ी सी, मतलब थोड़ी सी अभी टाइट है, तो दो तीन सीटी मुझे इसमें अभी लगानी है। उसके बाद हमारी दाल जो है बनकर तैयार हो जाएगी।
आटा हमारा अच्छे से हो चुका था, मैंने दूसरी मुक्की भी इसमें दे ली है, मतलब दोबारा से फिर से इसको गूँथ लिया है। आ चुकी हूँ मैं मिट्टी वाले चूल्हे पे बाहर, और वहाँ पे मुझे मिट्टी वाले चूल्हे पे ही बनानी है रोटियाँ। मम्मी जी को मैंने अपने पास में ही बिठा लिया है, क्योंकि वही है, बंदरों का बहुत ज़्यादा डर लगता है, क्योंकि जहाँ पे हम खाना बनाते हैं ना उसके बिल्कुल ऊपर ही बंदर बैठते हैं छत पे। तो मम्मी जी यहाँ पे बैठी हुई है, और वैसे भी ना अकेला बंदा बैठ के बोर ही हो जाता है, तो दो बंदे बैठ के आराम से बात करते रहते हैं, काम भी होता रहता है। बनाने लगी हूँ मैं रोटियाँ। और फ्रेंड मुझे ना रोटी बनाने का कम ही नंबर आता है, क्योंकि जैसे अलका की तबीयत ख़राब होती है तभी मेरा ऐसा नंबर आता है, वरना वो जो है ऊपर का सारा काम संभाल के रखती है, वो रोटियाँ बनाती रहती है, और मैं जो हूँ नीचे का अपना ऊपर का जितना भी मेरा काम है एक्स्ट्रा मैं वो करती रहती हूँ। लेकिन जब कभी भी उसकी तबीयत ख़राब होती है तभी जो है मुझे ये किचन की ड्यूटी मिलती है। वैसे तो मैं सब्ज़ी वगैरह में उस काफ़ी चीज़ों में उसकी हेल्प कराती रहती हूँ, बनाती रहती हूँ कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ। और यही होता है, मेरी तबीयत ख़राब होती है तो वो मेरी हेल्प करती है, और मेरी उसकी तबीयत ख़राब होती है तो फिर जो है मैं उसकी हेल्प करती हूँ। तो यहाँ पे बन चुकी है गर्मा गर्म रोटियाँ, और दाल हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। आ जाइए फ्रेंड आप लोग भी। और देखिए फ्रेंड दाल हमारी बनकर तैयार हो चुकी है, और मैंने ना खाना बना लिया है, रोटियाँ बना ली है। जब तक ना कोई भी रोटियाँ खाने वाला नहीं आया था। अभी मैं आ चुकी हूँ किचन में। दाल में मैंने लास्ट में डाल दिया है थोड़ा सा गरम मसाला, क्योंकि दाल हो या कोई भी सब्जी बिना गरम मसाले के ना टेस्ट नहीं आता बिल्कुल भी। तो अभी मैं डाल रही हूँ दो प्लेट में खाना, क्योंकि मम्मी जी खाएंगी और मम्मी जी के जो बड़े बेटे हैं वो खाएंगे। तो उन दोनों का मैंने प्लेट लगा दी है। और आ जाइए आप लोग भी फ्रेंड। दोपहर के खाने में है आज चने की दाल, लौकी, रोटियां, मट्ठा, प्याज और जी हींग वाला अचार।
और फ्रेंड मैं नहाने के बाद जो है ये दोगड़ हमने मंदिर में रखी हुई थी नवरात्रों में, तो इसे मैं जो है सलाने के लिए जा रही हूँ। और हमारे यहाँ पे जो है गाय के खूंटे पे या फिर गाय के पैरों पे ही इसको सलाते हैं। तो नवमी का दिन हो चुका है, व्रत हमारे पूरे हो चुके हैं। अभी मैं ये जो है जल इसको गाय के पैर पे सला दूंगी।
देखियो पैर में लगा कर चलते हुए भी हो उसे काट लेते, कितना मजबूत है लाया देख, और सारी फला दी लग रही है ना सिंगवाइयो फिर जो काटना पड़ेगा पहले। और यहाँ पे ना, यहाँ पे गाड़ और एक गाड़ दिया यहाँ पे, ये रहा, यहाँ पे भी तोड़ दिया था। और बरसात में ना सबसे कड़ा काम ये है, एक भी खुंटे नहीं छोड़ते ये, क्योंकि एक तो भर जा पानी फूल जाए और गुई तोड़ दे इन्हें। कहाँ?
और फ्रेंड देखिए यहाँ पे जो है अपने पशुओं के बांधने का सारा इंतज़ाम हो चुका है। जितने जहाँ जहाँ हमें ये लकड़ियाँ गाड़नी थी, खुंटे गाड़ने थे, वो सब गड़ चुके हैं। तो फ्रेंड आज के व्लॉग को मैं यहीं पे रोकती हूँ। आपसे मिलेंगे कल नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए आप लोग खुश रहिएगा, स्वस्थ रहिएगा, चैनल को लाइक करते रहिए, शेयर ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करके बताइए। और जिसने भी अब तक हमारा जो है चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए Radhe Radhe, take care, bye bye.